जय हिंद। BPSC teacher phase two का Admit Card आउट हो गया गाइस। कैसे Admit Card को downloading करेंगे स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में हम आप लोगों को बताएंगे और लाइव Admit Card downloading करके दिखाएंगे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे BPSC का homepage पे है। यहाँ पे आपको सिंपली आ जाना होगा। यहाँ पे जब आएंगे तो आपसे गाइस जो गाइडलाइंस है Admit Card downloading करने का, एक पासपोर्ट साइज फ़ोटो होना चाहिए जो कि पच्चीस के बी का होना चाहिए और ढाई सौ इंटू ढाई सौ इंटू का होना चाहिए। तो ये आपके पास होना चाहिए, तब आप Admit Card को downloading कर पाएंगे। फ़ोटो जो है आप गूगल से भी साइज़ को रिसाइज कर पाएंगे। तो गूगल पे आप फ़ोटो इरेजर सर्च मारेंगे तो फर्स्ट पे ही ऑप्शन मिलेगा, आप वहाँ पे आप क्लिक करके आप अपना फ़ोटो का साइज़ पच्चीस के बी का बना सकते हैं। तो चलिए हम आगे अपना स्टेप को कंप्लीट करते हैं। Admit Card आप लोग जब, जब downloading करेंगे तो वहाँ से आपसे पूछा जाएगा, आपको कोई एक सब्जेक्ट में सिलेक्ट करना पड़ेगा, हिस्ट्री हो या ज्योग्राफी, आपको कोई इन दो सब्जेक्ट में एक सब्जेक्ट को चॉइस करना पड़ेगा। उसके बाद ही आपका Admit Card downloading हो पाएगा। और एक कंप्लेन आया है मेरे पास कि बहुत बच्चे जो हैं पासपोर्ट डालने के समय वहाँ पे ज़ीरो और ओ में कंफ्यूजिंग हो रहा है। तो देखिए आप कंफ्यूज मत होइए, आपका जो फॉर्म भरते समय पासवर्ड मिला है उसको आप ध्यान से देख ले, ज़ीरो है या ओ है, उसके हिसाब से ही आप डालें। इसमें कोई भी कंफ्यूजिंग हो तो आप दो बार तीन बार उसको देख ले, समझ ले। और एक बार नोटिस भी आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे साफ-साफ लिखा हुआ है छः से आठ एवं वर्ग नौ से दस से संबंधित वैसे अभ्यर्थी जिन्होंने सामाजिक विज्ञान या विषय का चयन किया है, वे इतिहास, भूगोल, अर्थशास्त्र एवं सामाजिक शास्त्र में किसी दो विषय जिसमें से एक विषय इतिहास या भूगोल का विषय अनिवार्य है, इसका चयन करना ही पड़ेगा। उसके बाद ही आपका Admit Card downloading होगा। इन दो विषय में कोई एक विषय आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो आप अपने हिसाब से जिस भी सब्जेक्ट आपका जो भी सब्जेक्ट इंटरेस्ट है, जिसमें भी आपका इंटरेस्ट दिलचस्पी है, आप उसी सब्जेक्ट को सिलेक्ट करें। ये आपका मैटर है, तो आप अपने हिसाब से ही सिलेक्ट करें। यहाँ पे नोटिस साफ-साफ लिखा हुआ गाइस। और नीचे में आएंगे तो यहाँ पे कुछ आपको फ़ोटो का गाइडलाइंस दिया गया है, जो कि हम आपको पहले भी बता चुके हैं। पच्चीस के बी का होना चाहिए और साइज़ इसका ढाई सौ इंटू ढाई सौ का होना चाहिए। उसके बाद ही आप अपना Admit Card को downloading कर पाएंगे। ये कुछ गाइडलाइंस था। आप यहाँ पे आएंगे तो आपको यहाँ पे यूज़र नेम डालना पड़ेगा। आपका यूज़र नेम जो भी है आप यहाँ पे इंटर कर देंगे। उसके बाद आप पासवर्ड डाल के और कैप्चा को फिल करके यहाँ साइड में login वाला ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पर आपको क्लिक कर देना होगा। ये स्टेप है जो कि आपको कंप्लीट करना होगा पहले, उसके बाद ही आप अगला process को कर पाएंगे और Admit Card को downloading कर पाएंगे। डेस्कटॉप मोड पे है मेरा ऑन। अगर आप मोबाइल से Admit Card को downloading कर रहे हैं तो थ्री डॉट पे जाके आपको पहले डेस्कटॉप पे ओपन कर लेना होगा। उसके बाद ही आप यहाँ जैसे ही login करेंगे, यहाँ पे कुछ आपका डिटेल्स बेसिक खुल के आ जाता है गाइज। यहाँ पे जो है कॉर्नर पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको सिलेक्ट पार्ट में जैसे आपका हिस्ट्री या ज्योग्राफी यहाँ सर्च करना पड़ेगा। एच लिखेंगे तो हिस्ट्री सिलेक्ट हो जाएगा, जी लिखेंगे तो ज्योग्राफी सिलेक्ट हो जाएगा। दोनों ऑप्शन को जब आप सिलेक्ट कर लेते हैं तो उसके बाद आपको साइड में कोना पे आपको दिखने को मिल रहा होगा सबमिट वाला ऑप्शन, उस पर क्लिक कर देना होगा। इस पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल के आता है, जो कि यहाँ लिखा हुआ subject group submitted successfully, go back to your dashboard and downloading admit card. तो आपका Admit Card अब downloading हो जाएगा। अब आपको सिंपली कुछ नहीं करना होगा। यहाँ पे आपको यहाँ पे downloading Admit Card का ऑप्शन दिया गया है, इस पर आपको क्लिक कर देना होगा। जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपका Admit Card downloading हो जाता है गाइज। तो इस प्रकार से आप Admit Card को downloading कर पाएंगे। और यहाँ पे आपका कुछ निर्देश दिया गया है, गाइडलाइंस अगर पढ़ना चाह रहे हैं तो आप पढ़ लेंगे। फ़िलहाल अभी Admit Card पे exam date, exam time, roll number, subject और डिस्ट्रिक्ट कोड ही मेंशन किया गया है। पूरा डिटेल्स आपका सेंटर नहीं दर्शाया गया है, तो आप धैर्य रखें। आपका डिस्ट्रिक्ट अभी अपलोड किया गया है, उसके बाद आपका सेंटर भी पूरा डिटेल से अपलोड किया जाएगा। और यहाँ पे आप Admit Card को downloading करके आप यहाँ पे roll number का प्रैक्टिस अभी से कर पाएंगे। इससे होगा क्या कि आप एग्ज़ाम हॉल में गलती ना करने का संभावना रहेगा। तो आप को सलाह दिया गया है कि आप एक प्रिंट आउट निकाल के आप अपने घर पे प्रैक्टिस करें अभी से, तो अच्छा रहेगा। तो आपको तीन हार्ड कॉपी निकाल लेना होगा प्रिंट आउट, तो आपको चाहे दो लेके जाना पड़ेगा और एक अपने पास जो कि प्रैक्टिस करने के लिए घर पे रहना ज़रूरी है। और यहाँ पे आप निर्देश कुछ गाइडलाइंस दिया गया है, अपने साथ ई प्रवेश पत्र सदैव रखें, इस ई प्रवेश पत्र को सुरक्षित रखें रखें तथा दिए गए निम्नवत आवश्यक निर्देश आरक्षण पालन अनुपालन करें। निर्धारित परीक्षा केंद्र पर परीक्षा प्रारंभ होने के ढाई घंटा पूर्व आपको पहुंचना पड़ेगा। प्रारंभ परीक्षा प्रारंभ होने के एक घंटे पहले तक ही परीक्षा केंद्र में प्रवेश की अनुमति दी जाएगी तथा परीक्षा अवधि की समाप्ति के पूर्व किसी परीक्षार्थी को परीक्षा कक्ष छोड़ने की अनुमति नहीं दी जाएगी। पहले टाइम से पहले आपको छोड़ने का अनुमति नहीं दिया गया है, चाहे वे चाहे उसने अपना उत्तर पत्र वरिष्ठ के साथ जमा ही क्यों नहीं कर दे। परीक्षा केंद्र में अपने निर्धारित स्थान पर ही बैठे रहें। गाइस ये कुछ गाइडलाइंस है, तो आपको ध्यानपूर्वक और एक बार पढ़ लेना होगा। उत्तर पत्र का ओ एम आर सीट में निर्देश स्थान पर अभ्यर्थी अपने ई प्रवेश पत्र के अंकित छः अंकों वाले roll number को लिखेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।